तो जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि विधानसभा का चुनाव अभी चल रहा महाराष्ट्र के भीतर और इसमें एआइएमआइएम पार्टी ने भी अपना प्रत्याशी बनाया है। लगभग 15 प्रत्याशी उतारे हैं aimim party ने और जिसमें से 2 उम्मीदवार की अगर हम बात करते हैं जो महाराष्ट्र औरंगाबाद के भीतर जो नासिर सिद्दीकी साहब और Imtiaz Jaleel साहब, तो Imtiaz Jaleel साहब जो औरंगाबाद ईस्ट से उम्मीदवार बनाए गए हैं पार्टी की तरफ से और ये अभी जमीन पर उतरे हुए हैं। लोगों से मिलने का जो काम होता है चुनाव के समय वो शुरू हो चुका है और देख सकते हैं आप यहाँ पर कुछ तस्वीरें निकल कर आई है जो लोगों को विचलित कर सकती है, जिस इसलिए क्योंकि लोगों को ये उम्मीद है और लोग ये मानते आ रहे हैं कि एआइएमआइएम पार्टी को सिर्फ समर्थन जो देता है वो सिर्फ मुस्लिम समाज के लोग ही समर्थन देते, सिर्फ मुस्लिम लोग ही उनको वोट देते, लेकिन ये कहीं ना कहीं से गलत साबित होता हुआ नजर आ रहा। आप यहां पर तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से जनाब पूर्व सांसद Imtiaz Jaleel साहब को हमारे हिंदू भाई जो है, हमारे गैर मुस्लिम भाई है, उनका किस तरीके से पूरा समर्थन देखने को मिल रहा है। आप यहां पर देख सकते हैं, उनसे मुलाकात की जा रही है, उनके पूरे परिवार से मिलने का सिलसिला शुरू किया गया और उनसे मिलने का काम किया गया और उन्होंने भी, हमारे हिंदू भाई ने भी गर्म जोशी के साथ Imtiaz Jaleel साहब का स्वागत करने का काम किया। तो ये बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की जो राजनीति है उनको कहीं ना कहीं गलत तरीके से पेश किया जा रहा है लोगों के बीच, या सोशल मीडिया के द्वारा या फिर न्यूज चैनलों के द्वारा, कि सिर्फ ये एक, एक समुदाय के लिए आवाज बनते हुए नजर आते, लेकिन भाई ये कहीं ना कहीं गलत। अब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब को हैदराबाद के भीतर देख सकते हैं कि हर, हर समाज के लोग उनको वोट किया करते हैं। इसी तरीके से Imtiaz Jaleel साहब भी सांसद बने तो उनको हर समाज के लोग वोट किया करते हैं। और 2019 के लोकसभा में भी आपने देखा होगा, 2024 के लोकसभा में भी देखा होगा कि किस तरीके से झोली भर भर के हमारे हिंदू भाई ने भी Imtiaz Jaleel साहब को वोट देने का काम किया, तभी तो 3 लाख के करीब वोट पाए वो। और फिर अभी विधानसभा का चुनाव है और इस विधानसभा के चुनाव के भीतर से वो घर टू घर जाकर के लोगों से मिलने का काम कर रहे हैं, कॉलोनी टू कॉलोनी जाकर लोग से मिलने का काम कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी मजहब को मानने वाले हो। भाई हमारे विधानसभा के भीतर आते हैं, हम सब के लिए विधायक बनेंगे, अगर बनेंगे तो हम सबको रिप्रेजेंट करेंगे, तो क्यों ना हम सब के पास जाए और सबको अपने साथ लाने का काम करे। तो ये Imtiaz Jaleel साहब की जो खूबी है ये काबिले तारीफ।
क्योंकि ये हर समाज के बीच में जाकर के लोगों से मिलने का काम करते हैं। आप इनके ऑफिस में भी देखते होंगे कि हर समाज के लोग इनके ऑफिस में आते हैं अपने काम को कराने के लिए और ये खुद हर समाज के लोगों के बीच जाते हुए नजर आते रहते हैं, प्रोग्राम में जाते हुए नजर आते रहते हैं, उनके धरना में, उनके आंदोलन में, उनके मार्च में आते हुए जाते हुए नजर आते रहते हैं, उनको अपना समर्थन देते हुए नजर आते रहते हैं। तो ये विधानसभा के चुनाव के बीच से ये तस्वीरें जो निकल कर आ रही महाराष्ट्र के भीतर से, ये बहुत ही खूबसूरत तस्वीर है और ये उसके लिए परेशान देह साबित हो सकती है जो लोगों को बांटने में लगे हुए हैं कि इन पार्टी को अपना समर्थन मत दो, इस पार्टी को अपना वोट मत दो, क्योंकि ये क्योंकि ये एक पार्टी समुदाय के लिए काम करती है, क्योंकि ये एक समुदाय के पर निर्भर है पार्टी। लेकिन भाई ये कहीं से साबित नहीं है। आप इन तस्वीरों से भी देख सकते हैं, तस्वीरें झूठी नहीं हो सकती। किस तरीके से गर्मजोशी के साथ Imteyaz Jaleel साहब का स्वागत किया जा रहा है और Imteyaz Jaleel साहब के विधानसभा के भीतर भी अलग-अलग मजहब के लोग उनको किस तरीके से अपना प्यार, अपना सपोर्ट, अपना समर्थन देते हुए नजर आ रहे हैं, विधानसभा के भीतर भी, लोकसभा के भीतर भी। तो ये ए आई एम आई एम पार्टी है जो हर समाज के लोगों के लिए काम करती हुई नजर आती है। ज-, इसी तरीके से आप तेलंगाना के हैदराबाद के भीतर अगर दारुसलाम जाते हैं तो अगर आपका कोई काम होता है तो यहाँ वहां जात, धर्म, मजहब नहीं पूछा जाता, आपसे समस्या पूछी जाती है और किस तरीके से आपकी समस्या का समाधान किया जाए वो किया जाता है, ना कि आपसे मजहब पूछा जाता है, ना कि आपसे धर्म पूछा जाता है। तो ये A I M I am party की खासियत है। तो ये महाराष्ट्र विधानसभा से Imtiaz Jaleel साहब जो कि अभी चुनाव प्रचार में लग चुके हैं, औरंगाबाद जो ईस्ट से वो चुनाव लड़ रहे हैं और लोगों का प्यार और समर्थन किस तरीके से मिल रहा है आप इन तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। और पिछली बार अगर 2019 विधानसभा चुनाव की बात करते हैं तो पार्टी यहां से 2 नंबर पर रही थी और इस बार भी बहुत सारे ऐसे मुस्लिम कैंडिडेट जो यहां से अपना नाम भरने का काम किया है, तो अगर वो नाम वापस ले लेते तो ए आई एम आई एम पार्टी जो प्रत्याशी है Imtiaz Jaleel साहब को विधानसभा पहुंचने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन जो डॉक्टर गफ्फार साहब है उन्होंने भी अपना नाम भरने का काम किया समाजवादी पार्टी की तरफ से। ऐसे और भी बहुत सारे मुस्लिम जो नेता है, मुस्लिम उम्मीदवार है, तो अगर वो नाम अपना वापस ले लेते, सब मिलकर इनको अपना समर्थन दे दे तो एक बहुत ही अच्छी पहल होगी, बहुत अच्छी बात होगी, क्योंकि कम से कम अपने धर्म, अपने मजहब, अपने समाज से और कम से कम पढ़े लिखे लोग विधानसभा के भीतर पहुंचेंगे और सब विधानसभा के जितने भी लोग हैं हर मजहब के लोगों का समस्या का समाधान Imtiaz Jaleel साहब करते हुए हमेशा नजर आते रहते। तो ये aimim party को मजबूत करने का समय है, न कि कमजोर करने का समय है। मतभेद सबके अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन चुनाव के समय आपको जब विधानसभा के भीतर पहुंचाने का समय हो तो आप सारे मतभेद को भूल करके, भुला करके, आप एकजुट होकर के अपना समर्थन, अपना पूरा सपोर्ट जो है Imtiaz Jaleel साहब को दिखा सकते हैं। तो ये महाराष्ट्र के औरंगाबाद जो ईस्ट विधानसभा की सीट है, यहाँ से Imtiaz Jaleel साहब जो उम्मीदवार है ए I am I am party से, उनको लेकर के कुछ तस्वीरें निकल कर आई, कुछ खबर निकल कर आई, जो कि मैंने आप तक रखने का काम किया। क्योंकि अभी जोर शोर से प्रचार किया जा रहा है, एकदम पीक लेवल पर प्रचार का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है, लोगों से मिलने जुलने का, लोगों की समस्याओं को सुनने का, क्योंकि अभी हर लोग, हर पार्टी के लोग जमीन पर उतर जाते हैं और वो अपनी अपनी बात रखने का काम करते हैं कि अगर हम आते हैं तो 5 सालों में क्या करेंगे और पिछले जो भी विधायक थे वो 5 सालों में क्या करने का काम किया। तो किसी की बुराई गिनाते हैं तो कोई अपनी अच्छाई को गिनाते हैं, तो यही काम होता है और लोगों को फैसला करना होता है जो डेट होता है। तो महाराष्ट्र के भीतर जो 20 नवंबर 2024 का डेट है, जो कि लोगों को फैसला करना है कि हम किसे आमदार बना सकते हैं अपने विधानसभा के भीतर, हमारे लिए कौन आमदार जो होगा वो सही होगा और हमारे लिए काम करते रहेंगे अगले 5 सालों के लिए। तो ये तो 23 नवंबर को ही पता चलेगा जिस दिन नतीजे घोषित किए जाएंगे। तो जो भी आगे अपडेट होगा इस चीज को लेकर के फिर समय आप तक पहुंचाने का कोशिश करूंगा। फिर आपसे मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ।